इस वक्क की बड़ी खबर उत्राखंट से उत्राखंट के मुख्य मंत्री त्रिवेन सिंग रावत ने दिया इस्तिफा तो आपको बता दे इस वक्क की बड़ी खबर उत्राखंट से आ रही है मुख्य मंत्री त्रिवेन सिंग रावत ने दे दिया इस्तिफा कल जेपी नटा से की थी मुलाकात, गवर्नर को दिया इस्तिफा इस वक्की बड़ी ख़बर आप देख रहे हैं प्रजातंत्र टीवी के स्क्रीन पर अब नए मुख्य मंत्री की होगी तास पोशी तक खंड में बड़ी सियासी हलचल सामने आई है, सुत्रों के अनुसार यहां मुख्य मंत्री त्रिवेन सिंग रावत ने अपने पद से इस्तिफा दे दिया है भारते जंता पार्टी ने पहले दिल्ली से दो परिवेक्षिकों को राज्य में भेजा था उसके बाद सीम ने खुद दिल्ली जाकर पार्टी के सीनियर नेताओं से कीती मुलकात जादा जानकारी के लिए हमारे साथ हमारे एडिटर इंचीफ कौशलेंद प्रताब सिंग है कौशलेंद जी आप बताएंगे कि सीम की रेस में अभी कौन-कौन से दाविदार है जी ने पहले दिल्ली से दो परिवेक्चकों को राजी में भेजा था उसके बाद मुक्यमंत्री ने खुद जिल्ली जाकर पार्टी के सीनियर नेताओं से मुलकात कीती तो आपको बतादें कि जो आपका सवाल था कि मुक्यमंत्री अब नया कौन होगा तो मैं आपको बतादू इसमें तीन नाम चल रहे है पहला नाम है आजय भट तो आपको बतादें कि आजय भट जो है वो नैनी ताल से और उदमनगर से लोक्सभा की सांसद हैं मूल रूप से हल्दवानी के निवासी है आजय भट का सदस्य बनना होगा तो चुनाव की प्रिक्रिया से होकर गोजनना पड़ेगा या एमल्सी के पद से भी होकर गोजनना पड़ सकता है तो इससे साइध भारती रिंता पार्टी बढ़ सकती है दूसरा नाम में आपको बता दूँ कि अनिल बलूनी भी राजसभा के सांसद है और इस समय वो बीजेपी के राश्टी प्रवक्ता भी है वह पार्टी के आला कमान के खासों में खास मुदाने जाते हैं और आपको बता दें कि दिवंगर निता अरौंड जेटनी और रवी शक्तर परसाथ के बाद बलूनी पार्टी के ऐसे निता है जिनको राश्टी स समय योगी आदितना जिस्तरी के ससंत हैं वहीं पर सत्माल महराज भी एक उत्राखंड के लिए संत हैं तो हो सकता है कि सत्माल महराज मुक्य मंतरी के पत्व के तोर पर उनको देकर नवाजा जा सकता है और आपको ये भी बता दूँ कि सत्माल महराज में कॉंग्रेस से रा प्रजातंत्र टीवी के स्क्रीन पर उत्रा खंड के मुख्य मंत्री त्रिवें सिंग रावत ने इस्तिफाँ और अब नए सीम की होगी तास पोशी तो इस वाकि बड़ी खबर उत्रा खंड के सीम त्रिवें सिंग रावत ने इस्तिफाँ